पिछले वीडियो में हमने Pictoblox के ए I am L extension में ये जो रिकग्निशन कार्ड्स का एक्सटेंशन है, इसको यूज़ करते हुए ये एक प्रोग्राम बनाया था, जिसमें कि जब हम ग्रीन फ्लैग प्रेस करते हैं तो हमारा वेबकैम ऑन हो जाता है और वो रिकग्नाइज़ करता है अगर ऑब्जेक्ट गो तो वो ये ग्रीन लाइट ऑन कर देता है। और अगर ऑब्जेक्ट है स्टॉप तो वो रेड लाइट ऑन कर देता है। इस वीडियो में हम यही सेम रिकग्निशन कार्ड्स यूज़ करेंगे, पर हम इंस्टेड ऑफ स्प्राइट्स को कॉल करने के बदले हम यहाँ पर Arduino ऊनो लगा के एक servo motor को कंट्रोल करेंगे। तो यहाँ पर मेरे पास ये एक Arduino बोर्ड है जो मेरे लैपटॉप से कनेक्टेड है और इसके साथ मैंने एक सर्वो अटैच करी है। सर्वो के जो तीन वायर्स हैं वो एक वीसीसी का वायर मैंने यहाँ पर तीन वोल्ट में डाला है Arduino के तीन वोल्ट पर, और सर्वो का जो ग्राउंड वायर है वो मैंने Arduino के ग्राउंड वायर पे दिया है और सर्वो का जो सिग्नल वायर है वो मैंने Arduino की पिन 11 में दिया है। Pictoblox में Arduino को चलाने के लिए हम सबसे पहले यहाँ बोर्ड में जाके Arduino सिलेक्ट कर रहे हैं, जबकि ये जो Arduino है ये मेरे लैपटॉप के साथ अभी कनेक्टेड है। और फिर हम यहाँ से ठीक बोर्ड सिलेक्ट कर रहे हैं कि डिवाइस नेम ये इसको हम अब कनेक्ट कर रहे हैं। तो अब हमारा जो Arduino बोर्ड है वो हमारे Pictoblox से कनेक्टेड है और जैसे ही हमने यहाँ Arduino बोर्ड सिलेक्ट किया, हमारे पास यहाँ पे कई सारे और प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स हमें मिल गए। पहला ये हमारे को Arduino के प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स मिल गए, उसके बाद हमारे को एक्चुएटर्स जैसे कि मोटर और सर्वो इनके प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स मिल गए। और इसी तरीके से यहाँ पे बहुत सारे और भी प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स हैं, जैसे सेंसर्स के लिए, एलसीडी डिस्प्लेस के लिए, सेगमेंट डिस्प्लेस के लिए और भी बहुत कुछ। पर हम यहाँ पे केवल जो सर्वो है इसको, इन ब्लॉक्स को हम यूज़ करना चाहते हैं। बट बिफोर दैट अगर हम Arduino को यहाँ से चलाना चाहते हैं तो हमारे को दो चीज़ें करनी पड़ेंगी। पहला कि जब हमारा ये बोर्ड कनेक्टेड है तब हमारे को यहाँ पे ये अपलोड फर्मवेयर करना पड़ेगा और यहाँ पर अब हमारी जो ये फर्मवेयर है ये अपलोड हो रही है हमारे Arduino पर, ताकि हम उसको इस ऐप से डायरेक्टली कंट्रोल कर पाएँ without having to upload the program that we write. क्योंकि अगर आप यहाँ ऊपर देखोगे तो Arduino Pictoblox दो तरीके से Arduino कनेक्ट करता है, या तो स्टेज या अपलोड। तो अगर मैं यहाँ अपलोड सेलेक्ट करता हूँ तो ये हमारे को जो Arduino का सी प्लस प्लस कोड है ये हमारे को जनरेट होता है और इसको फिर हम while the Arduino is connected हम अपलोड करते हैं।
बट अगर मैं इस अपलोड के मोड में हूँ और मैं यहाँ जाके फिर ए I am L के एक्सटेंशंस देख रहा हूँ तो ए I am L का जो एक्सटेंशन है वो ये वीडियो बनाते वक्त इस मोड में नहीं काम करता है, can not be used with upload mode. इस वजह से हमारे को ये केवल स्टेज मोड हमारे को चाहिए और स्टेज मोड में फिर हमारे को ये जो ए I am L के एक्सटेंशंस हैं ये ऑपरेशनल मिलते हैं। इसलिए हमारे को ये, हमने पहले ये फर्मवेयर अपलोड करी और उसके बाद हमारे को एक चीज़ और करनी है, क्योंकि हम चाहते हैं कि जब हम कनेक्ट करें तो वो bluetooth से कनेक्टेड हो, नॉट कि वो सीरियल पोर्ट से हमारा Arduino हमारे लैपटॉप या पीसी से कनेक्ट हो। तो bluetooth से कनेक्ट करने के लिए हमारे को Pictoblox की वेबसाइट में जाकर यहाँ से एक ये Pictoblox लिंक जो है इसको हमारे को डाउनलोड करना है बेस्ड ऑन आपके पास कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम है। और डाउनलोड करने के बाद उसको, जैसे अगर विंडोज़ है तो आप विंडोज़ की फ़ाइल को डाउनलोड करेंगे और इसको इंस्टॉल करेंगे और सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होने के बाद आपको इसको रन करना पड़ेगा। मैं अभी मैक में काम कर रहा हूँ, मैं ये सॉफ्टवेयर ऑलरेडी डाउनलोड कर चुका हूँ, तो इसलिए अगर मैं अपने मैक में जाके कह रहा हूँ कि Pictoblox लिंक, तो मैं इसको यहाँ चला रहा हूँ। तो अब Pictoblox लिंक जो है ये सॉफ्टवेयर बैकग्राउंड में चल रही है और क्योंकि ये सॉफ्टवेयर बैकग्राउंड में चल रही है इसीलिए हमारा जो लैपटॉप या पीसी है वो वाया bluetooth हमारे Arduino से बात कर पाएगा और इसलिए हम स्टेज मोड जो है ये यूज़ कर पाएंगे। So just to quickly repeat, A I M L extension use करने के लिए आपको स्टेज मोड यूज़ करना है और इसके लिए आपको पहले अपने Arduino बोर्ड को कनेक्ट करके फर्मवेयर जो है ये अपलोड करनी है और उसके बाद आपको Pictoblox की लिंक जो है ये सॉफ्टवेयर डाउनलोड करके इंस्टॉल करके इसको बैकग्राउंड में रन करना है। जब ये स्टेप्स पूरे हो जाएंगे तो हमारा जो Arduino है वो हमारे लैपटॉप से bluetooth के थ्रू कनेक्ट कर पाएगा। हम इसको पहले टेस्ट करके देख सकते हैं। तो मैं यहाँ से एक्चुएटर्स में जाके ये सेट सर्वो ला रहा हूँ और मेरी सर्वो पिन 11 में है और मैं यहाँ कह रहा हूँ कि let's say 0, और अगर मैं इसको क्लिक करता हूँ तो मेरी सर्वो जो है ये मूव हो रही है। और इस मैंने जैसा आपने नोटिस किया, मैंने ये कोड जो है इसको अपलोड नहीं किया, मैं ये वाया bluetooth इसको ऑलमोस्ट लाइक लाइव ट्रांसमिट कर रहा हूँ। और अगर मैं इसको 180 डिग्रीज़ कहता हूँ और फिर चलाता हूँ तो ये 180 डिग्रीज़ मूव हो रही है। अब हम क्या कर सकते हैं कि क्योंकि हमारी सर्वो भी काम कर रही है और हमारा जो ये एम एल ऑब्जेक्ट रिकग्निशन का हमने जो प्रोग्राम लिखा था ये भी काम कर रहा है, तो हम यहाँ पर इस तरीके से इसको कंट्रोल कर सकते हैं कि अगर हम कहें कि सिग्नल गो डिटेक्ट होगा तो सर्वो जो है इसको maybe let's say zero degrees कर देना, और फिर मैं यहाँ से फिर से ला रहा हूँ, और अगर स्टॉप डिटेक्ट होगा तो इसको zero degrees sorry one eighty degrees कर देना। और ये सब मैं वापस ग्रीन फ्लैग क्लिक से कनेक्ट कर रहा हूँ।
तो अब अगर सिग्नल गो डिटेक्ट होगा तो जो बाकी चीज़ें हो रही थी पहले वो तो होंगी ही, हमारे पास ग्रीन, ये ग्रीन स्प्राइट हो जाएगी, साथ ही हमारी सर्वो जो है वो भी मूव करेगी। तो इसको हम टेस्ट करके देखते हैं। तो ये हमारा प्रोग्राम ठीक काम कर रहा है एंड आई होप आपको इससे एक सेंस मिला कि कैसे आप ए I am L के एक्सटेंशंस को स्प्राइट्स को कंट्रोल करने के लिए यूज़ कर सकते हो, या फिर आप एक्चुअल फिजिकल वर्ल्ड में Arduino या माइक्रोबिट या ऐसा माइक्रो कंट्रोलर कोई लगा के आप रियल वर्ल्ड ऑब्जेक्ट्स को भी कंट्रोल कर सकते हो। हम Arduino का एक और एग्जाम्पल देखते हैं। ये एक पहले प्रोजेक्ट में हमने Face Detection का जो एक्सटेंशन है इसको यूज़ किया था। इसमें हमने ट्रेन किया था अपने मॉडल को to recognise a face,
Face recognized and stored.
और जब first part of the program execute हो जाता है जहाँ पर कि, अ, इसने मेरा फेस रिकग्नाइज करके उसको स्टोर कर लिया है और कैमरा फिर अब ऑफ हो गया है, तो मैं स्पेस की दबाता हूँ तो ये कैमरा फिर से ऑन होगा और,
Welcome back, Atul.
और ये अब रिकग्नाइज कर रहा है और कह रहा है कि welcome back Atul.
Welcome back, Atul.
तो हम यहाँ पर इस प्रोग्राम को थोड़ा मॉडिफाई कर सकते हैं और हम इसमें भी, अ, बेस्ड ऑन face recognition कोई कनेक्टेड डिवाइस को कंट्रोल कर सकते हैं। और हम प्रोजेक्ट क्या बना रहे हैं कि हमारे पास ये Arduino है जो हमारे लैपटॉप से कनेक्टेड है। इसमें मैंने वही सर्वो, अ, जैसे पहले अटैच करी थी वैसे अटैच करी हुई है, और अब इस सर्वो में मैंने एक ये rack and pinion system, uh, attach किया है। रैक एंड पिनियन सिस्टम क्या करता है कि जो सर्वो का रोटेशनल मूवमेंट है उसको लीनियर मूवमेंट में कन्वर्ट कर देता है। तो अगर मैं यहाँ पर कहता हूँ कि set the servo to let's say zero degrees, तो ये खुल जाता है, और अगर मैं कहता हूँ कि सेट इट टू 180 डिग्रीज तो ये दरवाज़ा बंद हो जाता है। और हम चाहते क्या हैं कि ये जो दरवाज़ा है ये face recognition पे, अ, काम करे कि अगर मेरा फेस रिकग्नाइज हो तब ये डोर जो है ये खुल जाए। इसके लिए हम यहाँ पर, अ, कह रहे हैं कि जब, अ, ये 180 डिग्रीज़ है तो ये बंद है, और इसको मैं डुप्लीकेट कर रहा हूँ कि अगर 0 डिग्रीज़ है तो हमारा दरवाज़ा खुल जाता है। तो हम यहाँ पे डाल देते हैं कि दरवाज़ा बंद हो, और फिर हम कहें कि वेलकम बैक, अगर ये रिकग्नाइज़ हो जाए तो हमारा दरवाज़ा जो है ये खुल जाए। हम इसको टेस्ट करके देखते हैं।
तो हमारा मॉडल जो है वो ट्रेन हो गया है और face recognise And stored हमें मिल गया है।
Face recognized and stored.
कैमरा ऑफ हो गया है। यहाँ पर ये हम, हमें बता रहा है कि एक फेस रिकग्नाइज्ड है। अब मैं स्पेस बार दबा रहा हूँ और अगर रिकग्नाइज हुआ फेस ठीक से तो हमें वेलकम बैक अतुल और हमारा जो डोर था ये वो भी खुल गया।
Welcome back, Atul.
सो आई होप इन दो प्रोजेक्ट्स से आपको आइडिया मिला कि आप कैसे ए I am L के एक्सटेंशंस यूज़ करते हुए स्क्रैच की स्प्राइट्स को कंट्रोल कर सकते हैं या कोई माइक्रो कंट्रोलर ऐड करके उससे सर्वोज या कुछ और चीज़ें जोड़कर उनको भी कंट्रोल कर सकते हैं। आई होप आप ये यूज़ करते हुए मज़ेदार प्रोजेक्ट्स बनाएंगे।